नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जितु और मापका हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जीतु रिवोल्यूशनरी फार्मर में तो शक्ति जो बुल्ध है जब वो खुद आठ महीने का था तो इस तरह से दिखता था तो आज इस वीडियो में हर्याना नसल में कई बार काह में हमें लाल रंग देखने को मिलता है यह देखें आप तो शक्ति का बेटा है इसका नामकरण किया गया है भानू प्रताप भानू सूर्य का प्राइवाची है जब सूर्योदय होता है और सूर्य पर लाल रंग होता है उस समय उसको भानू की संग्या भी दी जाती है तो यह देखें दूसरे महीने में कुछ इस प्रकार से दिखता था और पाँचवे महीने का होता होता यह लाल रंग का जो भानू परताफ बचड़ा है वो इस तरह से अपना रंग परिवर्तित करता है यह देखें छैं महीने का जब यह बचड़ा हुआ तब इस प्रकार से था और अभी यह देखें आप देखकर के ताज़ुब जरूर करेंगे दस महीने और पूरे पूरे अठारा दिन का यह हो चला है और अभी इसका आप रंग देखें तो यह देखें सुभह का समय है और दस महीने 18 दिन की इसकी आयू है डेट ओफ बर्थी वो एक्जेक्ट 30 जनवरी 2021 की थी मा को यहाँ पर देख सकते हैं चंद्री का पून्त है सफेद रंग में है ये गोधन फर्स्ट आइमर ये बच्चिया है जिस समय ब्याई उस समय इसकी वीडियो बनाई गई थी लेकिन अपलोड इसलिए नहीं की गई क्योंकि वो कहीं न कहीं भ्रमित करती है लाल बच्चे को देख करके कहीं न कहीं युवा साथी या जिनको इस नसल का संपूर्ण ग्यान नहीं है वह यह कहते कि ये कभी काले रंग में या सफेद रंग में जा ही नहीं पाएगा लेकिन अभी आप देखें शाक्षात आपकी नजरों के सामने वही बच्चा है जो दस महीने और अठारा दिन की आयू पर पहुंशता पहुंशता काला रंग इसने धारण कर लिया है काला रंग मजबूती का प्रतीक है काले जो बैल होते थे हर्याना नसल में वो काफी काफी अपने शरम परिश्रम के लिए खेतों में जाने जाती थे गूगल प्लीज टेल में टाइम और डेट तो भानु की मा जो की चंद्री का इसका नामकर्ण किया गया था स्वेता की ये बेटी थी और जब ये पैदा हुई तब से ले करके और पूरे ब्यात का जो दूद है वो भी इसे इसी तरह से स्वच्छंद पिलाया गया था पूरा दूद उस ब्यात का इस बच्छिया ने पिया था और उसके बाद प्रकृति के विधान से प्रकृति के नियम से प्रकृतिक तोर पर नैसरगिक तोर पर शक्ति से मिलान हो करके और इसका गर्वधारन हुआ था और तब इसने इस बच्छडे को जनम दिया था और इस बच्छडे को भी अपनी मा की ही तरह पूरा दूद पिलाने की पीने की इसको शुरू से आजादी दी गई थी अपनी मा के साथ ये गोचर में चरके आता था और जितनी बार ये चाहे उतनी बार ये अपनी मा से दूद प्राप्त करता था आज बच्डों को जो उनका हक है वो न पिला करके कहीं न कहीं जादा से जादा एक लिटर या दो लिटर पिला दिया जाता है लेकिन अगर इस नसल को फुनर स्थापित हमारे समाज में करना है तो ऐसी हमें पीडियों की आवशक्ता मिलेगी जो जिनका प दोधन है चंद्रिका और आप देखें कि जिस समय दूद ये दे रही है उस समय अपने शरीर के ओपर ज्यादा मास नहीं चड़ा रही है यह मिल्क लाइन का एक छोटा सा करेक्टर होता है जो भी पशुपालन या गोपालन करते हैं उन्हें ये पता है तो चंद्रिका निकाल करके देखा गया था तो तकरीबन तकरीबन अंदाजे के तोर पर साड़े ग्यारा बारा साड़े बारा लेटर दूद इसने फर्स्ट आइमर ने बनाया और आप खुद देखें कि 30 जनवरी की ये ब्याई हुई है और अभी 18 दिसंबर को ये वीडियो कवर किया गय जिस समय इसके नीचे दूद खत्म हो जाएगा ये अपने आप अपनी जगह बदल देगी और फिर इस बचड़े को अपने नीचे नहीं लगने देगी तो इस चीज को आप देखें कि दूद पीते वक्त बचड़े ने जो अच्छे जाग जो बनाए है लार जो बन रही है वो दूद की इसको जो अपनी मा से अभी भी ठीक ठाक जो प्राप्ती हो पा रही है तो ऐसा अक्सर जो कह दिया जाता है कि देशी गाएं ज्यादा लंबे समय तक दूद नहीं देती है या दो महीना या चार महीना का इनका धीना होता है तो आप साफ सूस पश्ट देखें दस महीने 18 दिन की ब्याई हुई हो चुकी है फिर भी बचडे को इतने समय तक दूद पिला रही है यह देखें तकरीबन यह देखें निचे जाग आप साफ सूस पश्ट देख सकते हैं तो आप इस समय एक टाइम का डेड़ लिटर मानने दो लिटर मानने धाई लिटर मान और यह देखें जैसे जैसे इसकी आयू 10-10-11 महीने के आसपास हुई है इसका रंग अपने बाप के रंग पर परिवर्तित हुआ है और सामने यह जो बचड़ा आप देख पा रहे हैं यह बचड़ा भी शक्ती ब्लड लाइन का ही बेटा है शक्ती का ही बेटा है इसकी तो शक्ती के जो बचड़े आ रहे हैं बचड़े आ बचड़िया उनमें 60 परतीशत हमें सफेद रंग देखने को मिल रहा है 20 परतीशत हमें इस तरह का लाखा रंग भी कहें या शाम रंग इसे कहें यह भी देखने को मिल रहा है और 10 परतीशत जो बच्चे हैं वो लाल र रहे हैं तब लाल रंके आ रहे हैं और कुछ बच्चे पैदा होने के समय इस रंके लाखे रंके हैं तो ये देखें । दूद पिलाने के बाद अब चंदरी का इसका अनुमती नहीं देगी और ज्यादा थोबे-मारने के लिए या और ज्यादा थनों से चिप्टा रहने के लिए और एक बच्चा ऐसा भी है जिसके कुछ धब्बे भी आएं तो इस तरह जो शक्ति की प्रोजैनी है वो आपके सामने सूसपस्ट रख दी है आप स्वें विवेक से इसका आंकलन करें तो चंद्री का ये थी और यहां पर देखें सुबह का समय है और शक्ति के ही दो फादर साइड शक्ति फादर साइड ये बच्चिया शक्ति फादर साइड ये देखें आप चेहरे की जो बनावट है हाँ बही सुनाओ आजा आजा तो इधर से गुम गया कॉंट्रास्ट आप देखें अब भी से इनके जो करेक्टर्स हैं वो डवलप होने शुरू हो गए ये देखें तो शक्ति की जो आयू है तीन साल और ग्यारा महीने के आसपास जनवरी 24 को ये अपने पूरे चार साल की आयू प्राप्त कर लेगा और राजा जो है वो इस से दो ड़ाई महीने छोटा है तो दो ब्लड लाइन इसलिए तैयार की गई थी कि जब शक्ती की पच्छडी आएंगी तो उनको फिर किन से ग्याभिन करवाएंगे वो राजा है पीछे से ये देखे सुबह का समय है अपने दाने चारे पर आते हैं ये राजा की बेटी है ये शक्ती तो इसका जो मेख है वो काफी काफी स्ट्रॉंग अगर अगर सीमन बैंक में जाएंगे तो वहां पर भी आपको काले ये रंग के जो सांड है वो देखने को मिलेंगे हर्याना नसल के चार पांच सांड अभी जिनका सीमन कलेक्शन हो रहा है ब्लैक कलर में है इस तरह के ये शक्ती की बिटी इदर आ तो नसलें तयार करना कोई हसी खेल नहीं है उनको वो प्राकरतिक माहोल दिया जाना चाहिए सांडों को एक जगें खड़े रख करके बांद करके नाथ डाल करके नर पे नर को कुदा करके इस तरह से जो नसल विकास किया जा रहा है मुझे नहीं लगता कि वो बहुत ज़्यादा उचित है प्राकरतिक ववस्था में आप उन्हें रखें एक दूसरे के साथ मेल ने सामने हैं दोनों ही सकती के बिच्चे यह देखें